सो हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, it's Ali Hasan from Pakistan. तो आज मैं हूँ आप लोग के लिए एक और इंटरेस्टिंग वीडियो, जैसे कि वीडियो के टाइटल, वीडियो के डिस्क्रिप्शन और वीडियो के थंबनेल पर देखकर आपको पता चल गया होगा कि आज हम लोग किस टॉपिक पर बात करेंगे। जैसे कि भाई सर्दियाँ भी आ रही हैं, गर्मियाँ भी हैं, तो आप लोग अपने बर्ड को किस तरीके से प्रोटेक्ट कर सकते हैं सर्दियों से या गर्मियों से। तो वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है, वीडियो को आप लास्ट तक देखिएगा। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं यही कहना चाहता हूँ कि अगर अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, शेयर करिएगा और अपने भाई को सपोर्ट करिएगा। चलिए चलते हैं आगे।
तो दोस्तों हम पहुंच चुके हैं अपनी कॉलोनी की तरफ। तो भाई इस टाइम तो बहुत गर्मी है, बहुत ज़्यादा गर्मी है और गर्मी में जो परिंदे हैं अभी थोड़ी देर बाद यहाँ पर धूप आ जाएगी बहुत ज़्यादा, सारे परिंदे उस साइड चले जाएंगे। मैंने उस दिन देखा, पहले मैं एक तरह का सोच नहीं रहा था कि मैं क्या करूँ, लेकिन जब मैंने ये देखा तो मैं परेशान हो गया। मैंने बोला अब मैं क्या करूँ, यानी इनको कैसे धूप से बचाऊँ, आगे सर्दियाँ भी आ रही हैं तो सर्दियों से कैसे बचाऊँ। तो मैं बस कोई इशू यानी सॉल्व नहीं हो रहा था मेरा। फिर मैंने देखा हमारे पास, मेरे पास हमारा जो घर है वहाँ पे दो तीन पर्दे एक्स्ट्रा पड़े हुए थे जो कि ख़राब थे, फेंकने वाले थे। तो मैंने पहले तो इनको एक तरह का साफ़ किया, धोया, उसके बाद मैंने इनकी कटिंग की और ये आप देख सकते हैं रस्सी, इस रस्सी के साथ मैंने यहाँ पे इसको ज्वाइन कर दिया, यहाँ से एक स्क्रू लगाया, एक यहाँ पे लगाया और ऊपर इसको बांध दिया। और उसके बाद मैंने आप देख सकते हैं नीचे काफ़ी निकला हुआ है, ये ख़त्म, ये एक तरह का मैंने इसको नीचे से काटा नहीं है, वो इस वजह से नहीं काटा कि मैंने इसको थोड़ा फोल्ड करके नीचे कर दूंगा और जब मुझे कॉलोनी के अंदर जाना पड़ेगा तो इसको थोड़ा आगे करके मैं अंदर चला जाऊंगा ताकि परिंदे आगे पीछे ना जाए, भागे ना। और क्योंकि मेरा ए, एक जो एक तरह का finches है वो कल भाग गई है, नहीं उड़ गई है, अब पता नहीं वो कहाँ चली गई है, मर गई होगी, क्योंकि इन इतनी उड़ान तो उनकी होती नहीं है, इनको ऐसे ही परिंदे मार देते हैं, चीले कौवे खा जाते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने कील डाली है। सबसे पहले मैं यहाँ पर इसको ऐसे करता हूँ और इस कील को ऐसे लगा देता हूँ। अब आप देख सकते हैं ये बहुत ज़बरदस्त चीज़ बन गई है। अभी मैंने थोड़ा इसको एडजस्ट नहीं कर रहा, अभी आप देख सकते हैं पर्दे आगे लग गए हैं तो ज़रा भी धूप अंदर नहीं जाती, अंदर का माहौल ठंडा रहता है। अब ये जो पर्दे हैं ये गर्मी में भी काम आते हैं और सर्दी में भी काम आते हैं। सर्दी में किस वजह से आते हैं कि रात को मैं इनको पूरा आगे कर देता हूँ तो सर्दी रुक जाती है, और जो मैंने सौ वाट के तीन बल्ब लगाए हैं वो मैं अंदर ऑन कर देता हूँ तो अंदर ऑटोमेटिक गर्मी आ जाती है, यानी हॉट हो जाता है और उससे परिंदों को कोई मसला नहीं होता, परिंदे बीमार नहीं होते। तो अगर आप लोग अपनी कॉलोनी में परेशान हैं कि भाई हम लोग उनको सर्दी से कैसे बचाएँ, गर्मी से कैसे बचाएँ, तो आप लोग कोई भी पर्दा हो, पर्दा नुमा चीज़ हो तो आप उसको ऐसे लगा दें आगे, ताकि आपके जो परिंदे हैं वो महफूज रहें और तंदुरुस्त रहें और अपनी जो ब्रीड है उसको ना रोकें और अच्छे से रहें। तो अभी आप देख सकते हैं मैंने जो पर्दे बिल्कुल ठीक तरीके से एडजस्ट कर दिए हैं। बीच में से मैंने छोटा सा कॉलम छोड़ा जिधर से हवा पास होगी। रात के टाइम मैं इसको ही बंद कर देता हूँ, ऊपर से आराम से हवा आ जाती है थोड़ी थोड़ी। और ये मेरे पास थोड़े थोड़े सीमेंट के डले पड़े हुए थे, ये मैंने यहाँ पर साइड नीचे लगा दिए ताकि अगर रात में हवा चलती है तो पर्दे आगे पीछे ना हो, पर्दे अपनी जगह पर रहें। अब अंदर का माहौल आप देख सकते हैं, ये मैं थोड़ा मैं दिखा देता हूँ आपको। अंदर से आपको नज़र नहीं आएगा, लेकिन अंदर जो है बाहर का मौसम बहुत ज़्यादा गर्म है, लेकिन अंदर का जो मौसम है वो काफ़ी हद तक ठीक है, यानी बिल्कुल ठीक है। अगर ज़्यादा गर्मी होती है तो मैं पंखा चला लेता हूँ, अंदर शॉवरिंग कर देता हूँ परिंदों पर और पंखा चला देता हूँ तो वो लोग बिल्कुल सेट रहते हैं, ठीक रहते हैं।
सो, दोस्तों आई होप आप लोगों को मेरी ये वीडियो पसंद आई है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, भाई को सपोर्ट करें। चले दोबारा मुलाकात होगी एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखिएगा।